वेलकम टू माई यूटूब चैनल वेफ़ ड्वांस लर्निंग में आपका स्वागत है दोस्तों 2020 के पार्ट वन में 2020 के मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट करेंट अफ्वेर के पार्ट वन में हम चलते हैं इसमें हम बहुत अच्छे टॉपिक को कभर करने वाले हैं जैसे टेनि सम्मेलन हुआ है उसकी स्टेडी करेंगे जी ट्वन्टी शिकर सम्मेलन जो हुआ है उसकी स्टेडी करेंगे आई पील मैच में किसको क्या मिला है उसकी स्टेडी करेंगे 2020 में क्या पुरुषकार सम्मान मिला है मात्र 18 मिनिट के वीडियो में आपको सारी चीजें मिल जाए इसलिए हमारे वीडियो को आप ध्यान से देखिए इसमें आप सबसे जो इंपॉर्टेंट करेंट अफेर है उसको बहुत अच्छे तरीके से आप कवर करेंगे इसमें हम इंडेक्श बताएंगे कि भारत में इंडेक्स क्या है भारत का कौन सा स्थान है किस इंडेक्स में ठी यूटूब पे आप देखेंगे तब जाकर यह सारी चीजी है आपको मिलेंगी लेकिन मात्र 18 मिनट के वीडियो में मैंने पूरी चीजों को कवर किया है ठीक है सबसे पहले हम सुरू करने जा रहे हैं टेनिस के चार ग्रेंड इस्लेम टूनामेंट 2020 जो चार हर साल में होता है सहर में फ्रेंच ओपन पेरिस में होता है और बिमडन ओपन लंदन में होता है और इस ओपन निवार्क में होता है ठीक है यह इनके सीटीज है जो जानना बहुत ज़रूरी है अब जो आज चिल ओपन होता है किस परकार के प्लेग्राउंड में होता है तो हार्ड कोल्ट में होता याद रखिएगा ठीक है फ्रेंच ओपन क्ले कोल्ट साफ कोल्ट पे होता है और बिमडन ओपन इस साल नहीं हुआ है इस बात को भी आप ध्यान रखिएगा बिमडन ओपन इस साल नहीं हुआ है या ग्रास कोल्ट पे होता है ठीक है घास के मैदान पे होता है UAS Open भी hard cold पे होता है, ठीक है, तो यह cold पे होते हैं, यह भी बहुत ज्यादा important and करम भी याद रखना बहुत जरूरी है, इसको आप AFWU से याद कर सकते हैं, A. Stand for Australian, F. Stand for French, W. Stand for B. Medan, U. Stand for E. West Open, ठीक है, और Men's का किताब किसने जीता है, 2020 में, इसको भी हम चर्चा कर लेते हैं, ठीक है, Australian Open में, जो Men's का किताब जीते हैं, वो हैं, Novak, Junkovic, यह सर्विया के हैं, और Ladies में, Sophia Kenin ने जीता है, यह America की हैं, French Open में, Rafael Nadal जी ने जीता है, यह Spain के हैं, और Omen में, Ega Switek ने जीता है, यह Poland की हैं, ठीक है, B. Medan Open में, हुआ ही नहीं इस साल, US Open में देखें, जो Men's का किताब जीते हैं, वो Dominica Thiem है, आश्ट्रिया के है और जो Omen में खिताब जीती हैं, वो Naomi Osaka, जापान की हैं, ठीक है, इनको ट्रिक से याद करना है, तो Yen R.D. से याद किजिए, Novak, Jinkovic, Rafin Nadal और Dominica Thiem, ठीक है, और इसको Sin से याद किजिए, Sophia Kenin, Yesfath, I for Ega Switek, और Yen for Naomi Osaka, ठीक है, इस परकार से अफसाद ट्रिक से भी आप ज जीता है, ठीक है, और ये करम भी जान सकते हैं, ठीक है, आपको याद रखना है, तो कोल्ट याद रखना है, देखिए, Australian और US दोनों हार्ड कोल्ट हैं, अब दो बच्चे, एक कले है, एक ग्राफ है, ठीक है, इस तरह से कोल्ट भी आप याद रख लेंगे, ठीक है, आश् इस यूएस की सिटी निवेर्क में होता है, यूएस ओपेन, ठीक है, ये बहुत इंपोर्टेंट है, इस यूएस ओपेन 2020, इसको अब जरूर याद रखिएगा, ठीक है, इस प्रकार से, अब हम नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं, अब वीडियो को करम से बनाए रखिएग अब हम इंडेक्स 2020 के इंपोर्टेंट इंडेक्स का हम के वले हैं, चर्चा करेंगे, कि क्या इस्थिती है भारत की केवल, ठीक है, जाज़े तर कंपरिशन में यही पूचता है, कि भारत का क्या स्थान है, ठीक है, जिसे अंतराश्टी अस्तर पर यह बनाए जाता है, कि कि इस देश में किस प्रकार की इस्थिती किस नंबर पे है, ठीक है, अंतराश्टी अस्तर पर एक इंडेक्स तायार किया जाता है, इसमें देश की इस्थितियों को नंबर के मार्द्यम से दिखाया जाता है, ठीक है, जैसे 200 प्रेस Johns kabinion में भारत का स्थान कितना है? 48 है, 22 के आर्थिक सोतनत्ता सुचकांग में भारत का स्थान 105 है और 20 परतियसपर्धा सुचकांग में भारत का स्थान 43 है और वर्ल्ड हैपिनेस सुचकांग में भारत का स्थान 144 है ठीक है, ये बहुत important index है जिसमें भारत का कौन सा स्थान है किसमें ये बताया गया है ठीक है ये बहुत इंपोर्टेंट है इसको आप जरूर अच्छे तरीके से पढ़ लीजिए और इसका स्क्रीन शार्ट ले लीजिए अब फिर मैं अगले पर चल रहा हूँ हम इंपोर्टेंट 2020 के करेंट अफियर में पार्ट वन को हम लेकर चल रहा है ठीक है ओक है हां तो बच्छों हम आइपियर 2020 के बारे में फड़ा सा डिसकस कर लेते हैं जो जब ज्यादा इंपोर्टेंट है मैं वही चीज यहां डिसकस करूंगा इसमें बीजिता टिम कौन थी मुंबई इंडियन्स इसकी कप्तान कौन थे रोईज सर्मा उप बीजिता टिम कौन थी दिल्ली कैपिटल्स इसके कप्तान कौन थे स्रेयस अयर ठीक है इसमें जो मैन आप दो मैच है हुए है वो हुए है ट्रेंट बोल्ट और इसमें जो है परपल कप किसको मिला है कैगिस इसके बाद मैं आपको बताऊंगा अमेरिका का जो चुना हुआ है उसके बारे में एलेक्सन आफ अमेरिका के बारे में डिसकस करेंगे उसके बाद हम ब्रिक्स सम्मेलन जो हुआ है उसके बारे में डिसकस करेंगे उसके बाद जी ट्वंटी जो सम्मेलन हुआ है उसके बा यह आप लोगों को मालूम होगा कि अमेरिका में जो राष्ट्रपती हुए है। जो बाईडन यह अमेरिका के 46 में राष्ट्रपती हैं। इनको टोटल 306 ओर्ट मिले हैं। जीतने के लिए 270 ओर्ट से ही इनको कितने मिले हैं। 306 ओर्ट मिले हैं। ये डेमोक्रेटिक पार्टी से हैं, इनका चुनाव चुन्न क्या है, गदहा है, ये दो बार बराक ओमामा के समय में उपराष्ट पती रह चुके हैं, ठीक है, ये बहुत इंपोर्टेंट चीज है, उसके बाद जो इनके विरोधी थे, वो थे डोनाल्ड ट्रम्प, इनकी जो होती हैं, इन सीटों को हम Selectral College बोलते हैं, ठीक है, इनको कितना मिला है, मात्र 232 ओर्ट मिला है, इनको 306 ओर्ट मिला है, और जीतने के लिए कितना चाहिए, 270 ओर्ट चाहिए, ठीक है, तो ये बहुत इंपोर्टेंट चीज है, इतना आप जरूर जानिये, अमेरिका के राष उपराश्टपती हुई हैं वो कमला हैरिस हैं क्या है कैमला हैरिस हैं इनके बारे में हम थोड़ा डिसकस कर लेते हैं क्योंकि ये भी बहुत इंपोर्टेंट है देखिए यहां पर कमला हैरिस उपराश्टपती हुई हैं अमेरिका में इनके जो माता थी वो भारत की निवासी थी उनका नाम स्यामलन गोपाला था जो इनके पिता थे वो जमैका के थे उनका नाम डोनाल्ड हैरिस था अब ये इनकी जो मा थी भारत की थी इंडिया की थी इंडिया में कहां से थी तमिल नाडू से थी बहुत इंपोर्टेंट है इस राज स्टेट को याद रखिएगा किस राजे से थी तमिल नाडू से थी ठीक है तो ये भारत मूल की उपराश्टपती हुई है अमेरिका में भारा से सम्मंद अच्छे ही रहेंगे देखे इससे पहले कुछ अन्य इंपोर्टेंट चीज बता दें कि सबसे पुराना लोगतांतरिक देश जो है वो अमेरिका है इस बात का जरूर ध्यान रखेगा इसमें राश्ट्रपती की उम्र 35 साल कम से कम 35 साल होनी चाहिए और 4 वर्ष का कारेकाल होता है यह तो मालूम ही है आपको और अमेरिका की जो नागरिकता कम से कम 14 वर्ष की होनी चाहिए ठीक है तो यह सारे अमेरिका के राश्ट्रपती के बारे में थे अमेरिका की में जो चुना हुआ एलेक्शन हुआ है उसके बारे में थे अब और नगिश चलते हैं अब दिखिए जो यह Brics Semillon 2020 में हुआ है इस Brics Semillon के बारे में कुछ खास बात हैं आप जान लेज़े आप जानते हैं ब्रिक सम्मेलन में पांच देश हैं जो सम्मेलन हुआ है ये इसका थीम क्या है पहले आप ये देखें बैसवे की स्थिर्ता साजा सुजा नो परवर्टक विकास ठीक है आभी नो विकास ये इसका थीम है इस पर चर्चा किस बिसीओं पर किया गया है आपसी सहयोग, आतंकवाद, बैपार, स्वास्थ, उर्जा और करोना महामारी के बारे में इस पर डिसकस किया गया है ठीक है? इस को इस सम्मेलन की मैजबानी किल किया है? रूस किया है बहुत important है इस समयलन की जो मेजबानी कोन किया है? रूस किया है। इसमें जो पान देश भाग लिए हैं उसमें उनको लिड कोन किया है उस देश को isके बारे में देखें। B का मतलब होता है ब्राजील, ठेक है ब्राजील के राष्टपती जेयर बोल सोनारो ने इस देश को लीड किया है, रूस के रूस के राष्टपती ब्लादिमीर पुतीन ने, B.R. I for India, इंडिया के PM नरेंदर मोदी जी ने लीड किया है इंडिया को, फिर चाइना के, चाइना के राष्टपती सी जीन पिंग और साउथ अफिरिका के राष्टपती सीरिल रामा फोसा ने लीड किया है, ठीक है, तो जो पांचों देश मिले हैं, इंडिया के राष्टपती, इंडिया के परधान मंतरी और बाकी देशों के राष्टपती जो है, इस समेलन को लीड किया है, ठीक है, ये जो है, इसकी अध्यक्चता में जमानी कौन किया है, रूस किया है, लेकिन 2021 में कौन करेगा, भारत करेगा, ठीक है, 2021 में याद रखेगा, 2021 में ब्रिक्समेलन का कोन करेगा इंडिया करेगा ठीक है ना इस बात को द्यान रखेगा ठीक है बाकी जितने भी हमने ब्रिक समेलन में बताया है यह बिल्कुल इंपोर्टेंट है एक दम इंपोर्टेंट है इसका स्क्रींग शाट ले ले लेजिए हाँ तो बच्चों जी ट्वंटी सिकर समेलन के बारे में एक साट वीडियो देख लीजिए मतलब एक साट जलक देख लीजिए जी ट्वंटी सिकर समेलन अभी हाली में संपन्न हुआ है इसकी मेजमानी सौधी अरब ने किया है आपकी बारी 2020 में 2021 में इटली करेगा 2022 में इंडोनेसिया करेगा और 2023 में भारत करेगा इनको करम भी याद रखना बहुत जरूरी है इटली इंडोनेसिया इंडिया यह तीनों इई से हैं इटली इंडो और इंडिया इंडो इंडिया यह दोनों एक साथ है इंडो इंडिया एक साथ है यानि क 22-23 में ये दोनों है जो इटली है वो 31 में है ठीक है ये मेजबानी करेगा बहुत important है जो ये सिखर समयलन हुआ है इसकी theme क्या थी realizing opportunities of the 21st century for all ठीक है ये बहुत important होता है theme भी देखिए ये जो हुआ है सिखर समयलन G20 इसकी agenda क्या थी सबसे पहला लोगों को ससक्त करना सबसे पहले महिलाओं को ठीक है जो महिलाओं को सुरक्षा protection provide करने के बारे में बात कई गई फिर पिर्थवी ग्रह की रच्छा जैसे कम से कम कार्वन सर्जन करके नरेंदर मोधी जी ने इस पर विशेश ध्यान दिया है मतलब कम से कम कार्वन सर्जन पर अपने देश में कम से कम कार्वन सर्जन हो इसके लिए उन्हों ने इस पर चर्चा किया है समयलन में ठीक है इसके बाद नए तरीकों को आकार देना, नए टेकनोलोजी को जन्म देना के बारे में यह बात किया गया है, इसमें मतलबी सम्मेलन का मुख एजेंडा यही रहा है, ठीक है, यह तीनों बहुत इंपोर्टेंट है, कब यह होंगे, कहां होंगे आगामी, यह भी बहुत इंपोर्टेंट है, जो मैंने ब लिखते चले जाएए ठीक है जितना important चीजें होंगी हो सब आपको cover हो जाएगा बस भी बने रहीएगा हमारे वीडियो में बस आपसे हमारा ये request है कि आप हमारे वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों के पास share करिए comment लिखे जो चीजें आपको नई चीजें जाननी हो इ सबसे important current affair का collection होगा ठीक है आप हमारे चैनल को subscribe कर लीजिए ताकि मैं जब भी वीडियो upload करूँगा आपको इसका notification आप तक पहुच जाएगा ठीक है अभी बने रही है इसके बाद हम खेलो इंडिया गेम के बारे में चर्चा करने जा रहा है हाँ तो बच्चो अब हम study करने जा रहा है खेलो इंडिया यूथ गेम के बारे में ठीक है ये खेलो इंडिया यूथ गेम जो 2020 में अभी संपन्न हुआ है ठीक है एक कहा हुआ है ये असम के राजधानी गुवाटी में हुआ है ठीक है ये कौन से संसक्रण था ये तीसरा सं हांदी एफिलिक्ट एस्टेडियम में खेला गया है इसका सुभंकर क्या था मस्करथ जिसको कहते है जय और भीरत इसकी थीम क्या थी 5 मिनट थिक है नय marshmallow सामिल किये गया है ठीक है कौन कौन लान पाना और साइकलिंग जो है दो नये खेल सामिल किए गए हैं और इसमें total कितने खेल खेले गए थे तो 20 खेल खेले गए थे ठीक है इस बात को ध्यान रखिएगा इसमें टाप राज्य कौन कौन से हैं महाराष्ट है 88 gold medal के साथ उसके बाद हरियाडा है और 60 gold medal के साथ उसके बाद नई दिल्ली है 39 gold medal के साथ ठीक है अगर आपसे पूछे कि केंदर सासित कौन साराज पहले अस्थान पे हैं तो आप नए दिल्ली बताएंगे ठीक है तो ये था सबसे important मसाल धावक इसको मसाल धावक मलब मसाल को ले करके इसमें धावक का काम कोन किया हीमा दास ने किया ठीक है ये आसम की है तो ये मैं आपको बताया जो खेलो इंडिया यूज गेम 2020 में हुए हैं उसके बारे में एक बीरिफ थिवरी ठीक है अब हम आगे कुछ सम्मान और पुरुसकार के बारे में अध्यान करेंगे देखे कुछ पुरुसकार और सम्मान के बारे में हम अध्यान कर लेते हैं और कुछ अगले वीडियो में अध्यान करेंगे ठीक है देखे नोबल पुरुसकार 2020 एक इसको मिला है इमाइनूल और जोनिफर को मिला है दोनों अलग-अलग साइंटिस्ट है केमिस्ट है आपका सकते हैं ठीक है ये रसायन के छेत्र में इन दोनों को इस साल का नोबल पुरुषकार मिला है इमाइनूल और जेनिफर को ठीक है राजियो गांदी खेल रतन पुरुसकार 2020 में देख लिजे कौन-कौन है रोही सर्मा है क्रिकेट से, मनिका बत्रा है, टेबिल टेनिस से, बिनेस पोगाट है कुस्ती से रानी राम पाल है हाकी से, मरियम पन, ठंगा वेलू, पैरा एथेलीट से है इन लोगों को खिराजियो गांदी खेल रतन पुरुसकार मिला है 2020 में फिर देखे इस साल भारत रतन नहीं दिया गया है किसी को भारत रतन के बाद किसी भी छेतर में उत्रकृष्ट परदसन करने वाले को पदम भीभूसर, पदम भूसर और पदम सिरी पुरुसकार दिया जाता है ये पुरुसकार दिया गया है राश्रपती जी के दोरा पदम भीभूसर जो है साथ लोगों को, पदम भूसर 16 लोगों को और पदम सिरी 118 लोगों को दिया गया है अब किनको नाम जो है जानने के लिए अब हमारा next वीडियो जरूर देखिएगा उसमें हम इसके नाम को explain किया है बहुत लोग नहीं है जो important है या में पूछे जा सकते हैं उनके नाम को हमने explain किया है ठीक है तो next वीडियो हमारा जरूर देखिए हमारे चैनल को जरूर सब्क्राइब कर लिजी अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिए और comment box में जरूर बताईएगा कि जो मैंने वीडियो बनाया वो कैसा लगा उसी के अनुसार हम next वीडियो अप्लोड करेंगे ओके थैंक यू